हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ SAIHRI की PREPARATION करूँगी। सबसे पहले मैं बनाने लग गई हूँ KULCHE। ये देखिए, मैंने इनको बेल लिया है। उसके ऊपर जो अनियन सीड हम लोग बोलते हैं, इसको कलौंजी भी बोलते हैं, वो मैंने इसके ऊपर लगाई है। आप धनिया का पत्ता भी लगा सकते हैं। धनिया की पत्ती छोटी छोटी चॉप करके इसके ऊपर लगा दीजिए बेल कर। इस तरीके से मैंने इसको तंदूर में तो सेका नहीं है, पर मैं ये तवा वाला बना रही हूँ। तवे पे आप गरम तवे पे इस तरीके से बेल के लंबा लंबा आप गोल भी बेल सकते हो, कोई भी शेप का बेल सकते हो। इस तरीके से मैंने बेल दिया है और इसको मैं सेक लूंगी। इसकी रेसिपी मैंने दी नहीं है, अगर आपको इसकी रेसिपी आपको चाहिए होगी तो मैं अलग से इसकी रेसिपी बना दूंगी। नॉर्मली इसका आटा गूंथता है, मैदा होता है, सूजी होती है, दही होती है, थोड़ा सा तेल होता है, नमक होता है, अजवाइन होती है। पानी से इसको गूंथ देते हैं। मैंने इसी तरीके से गूंदा है और इस तरीके से बना बना के हम इसको तवे पे सेक लेंगे। ये देखिए, ये बहुत ही परफेक्ट बन जाता है, बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि तंदूर के हैं कि तवे पे बनाए हैं। आप लोग भी इसको ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, मैंने इस तरीके से इसको बना लिया था। मैंने पहले से इसकी PREPARATION कर ली थी, जिससे SAIHRI में उठ के गरम गरम जल्दी जल्दी बन जाता है। फिर इसके ऊपर हमने लगाया है बटर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद हो तभी लगाएं। और बटर लगाने से ये होता है बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट हो जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी लगते हैं। इसलिए मैंने इसके ऊपर बटर थोड़ा थोड़ा सा लगा लिया है। गरम गरम पे लगा दें तो ऊपर इस तरीके से लग जाता है। ये देखिए, मैंने इसी तरीके से सब पे बटर लगा लिया है। ये बहुत ही ज़्यादा इजी होते हैं, घर में ये बहुत अच्छे लगते हैं, बन जाते हैं। ये देखिए, ये कितने अच्छे बन के तैयार हैं। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए होगी तो आप लोग कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिख के मुझे बताएं, मैं आपको इसकी रेसिपी सेपरेट बना के दूंगी। इसके बाद मैंने पहले से ही CHOLE बना के रखे थे, जिसकी ऑलरेडी मेरे चैनल पर रेसिपी डली हुई है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। CHOLE और KULCHE का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लगता है, इसलिए मैंने आज बनाया है। फिर मैं बनाने लग गई हूँ चाय। चाय तो सबको ही आती है नॉर्मली, चीनी पत्ती, इलायची चाय, अदरक डाल दो उसके अंदर। इसी तरीके से मैंने बनाई है। चाय बना ली है, अब दूध डाल दिया, अब ये पक गई है आराम से। चाय भी बन चुकी है। CHOLE, KULCHE और चाय की मेरी SAIHRI बिल्कुल तैयार हो चुकी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपीज़ पसंद आती हो, मेरा चैनल पसंद आया हो, तो please leave a comment, subscribe, like and share. Thank you.